हेलो नमस्कार साथियों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel R S study point ten में स्वागत है। दोस्तों मैं हूं आर एस सर। मैं आज आपको पढ़ाने जा रहा हूं बायोलॉजी में सिस्टम, पाचन तंत्र, मानव शरीर की प्रणाली। इसमें कौन-कौन से तंत्र पाए जाते हैं इनको विस्तारपूर्वक देखते हैं और इसमें पाचन तंत्र का विस्तारपूर्वक से अध्ययन करेंगे। तो देखते हैं, मानव शरीर में मुख्य रूप से आठ प्रकार के तंत्र पाए जाते हैं। नंबर एक, पाचन तंत्र, श्वसन तंत्र, रक्त परिसंचरण तंत्र, कंकाल तंत्र, उत्सर्जन तंत्र, तंत्रिका तंत्र, पेशीय तंत्र और जनन तंत्र। इसमें पाचन तंत्र, इसको हिंदी में पाचन तंत्र और इंग्लिश में Digestivesystem कहते हैं। पाचन क्रिया में जटिल अणुओं का सरल अणुओं में विभाजन होना होता है। पाचन तंत्र में जटिल अणु होते हैं वो सरल अणु में टूट जाते हैं। भोजन चबाने वाले दांत चर्वणक होते हैं जो दाएं एवं बाएं तरफ इनकी संख्या तीन तीन होती है। भोजन चबाने वाले जो दांत होते हैं उन्हें चर्वणक कहते हैं, इनकी संख्या दाएं और बाएं तरफ तीन तीन पाई जाती है। चर्वणक भोजन को पीसने एवं चबाने का काम करते हैं। इसके बाद रदनक, ये भोजन को चीरने एवं फाड़ने में सहायक होते हैं। शाकाहारी प्राणियों में ये रदनक दांत होते हैं वो अनुपस्थित पाए जाते हैं, अर्थात इनमें नहीं होते हैं। इसके बाद है छेदक अथवा कृंतक, ये भोजन को काटने तथा कुतरने में सहायक होते हैं। छेदक और कृंतक दांत होते हैं जो भोजन को कुतरने और उसे काटने में सहायक होते हैं। यह सभी स्तनी जंतुओं में पाए जाते हैं और ये सभी स्तनी जंतुओं में पाए जाते हैं। दूध दांत यह बच्चों में जन्म के पश्चात आने वाले दस जोड़ी दांत होते हैं। दूध के दांत ये जन्म के पश्चात आते हैं, बीस दांत पाए जाते हैं, वो दूध के दांत कहलाते हैं जो दस जोड़ी होते हैं। पाचन तंत्र में पाए जाने वाले प्रमुख भाग कौन कौन से हैं? पाचन तंत्र में भाग लेने वाले विभिन्न अंग निम्नलिखित है। नंबर एक, मुंह। मुंह की लार में एमाइलेज या टायलिन नामक एंजाइम पाया जाता है। मुंह की लार होती है उसमें एमाइलेज और टायलिन नामक एंजाइम पाया जाता है। इसका मुख्य कार्य होता है मंड को माल्टोस में बदलने का काम करता है, जिसके द्वारा कार्बोहाइड्रेट का पाचन होता है। तो आपको प्रश्न पूछा जा सकता है प्रतियोगी परीक्षाओं में कि मुंह में, मुंह की लार में पाया जाने वाला एंजाइम कौन सा है, तो आपको टिक करना है टायलिन या एन, उस पे एमाइलेज पे।
नेक्स्ट है आमाशय। आमाशय, इसको इंग्लिश में स्टोमक कहते हैं। आमाशय में से निकलने वाले जठर रस में दो एंजाइम पेप्सिन एवं रेनिन पाए जाते हैं। आमाशय से जो जठर रस निकलता है उसमें पेप्सिन और रेनिन नामक दो एंजाइम पाए जाते हैं। इनका मुख्य कार्य होता है पेप्सिन प्रोटीन। पेप्सिन भोजन के प्रोटीन को पेप्टोन में तथा पॉलीपेप्टाइड में बदलने का काम करता है। इसके बाद है रेनिन। रेनिन दूध की घुली हुई प्रोटीन कैसिनोजन को ठोस प्रोटीन कैल्शियम पेरोकैसिनेट के रूप में बदल देते हैं। आमाशय में कार्बोहाइड्रेट का पाचन नहीं होता है। पक्वाशय या इसे से ड्यूडोनम कहते हैं। आमाशय के पश्चात अर्ध पचा भोजन पक्वाशय में आता है। आमाशय के बाद जो अर्ध पचा हुआ भोजन होता है जो कहाँ पे आता है? ड्यूडोनम में आता है और इसमें पित्तरस आकर मिलता है और ड्यूडोनम में ही पित्तरस आकर मिल जाता है। इसके एंजाइम शेष भोजन के अपरिवर्तित स्टार्च को शर्करा में तथा प्रोटीन को पेप्टोन में बदल देते हैं। नेक्स्ट है छोटी आंत, इसे स्मॉल इंटेस्टाइन कहते हैं। आमाशय के बाद भोजन छोटी आंत में आता है जो करीब 22 फीट लंबी होती है। छोटी आंत की जो लंबाई होती है वो करीब 22 फीट लंबी होती है। एक दिन में मनुष्य की आंत से 6 से 7 लीटर आंतरिक रस का स्रावण होता है। प्रतिदिन मनुष्य के मनुष्य की आंत से 6 से 7 लीटर आंतरिक रस का स्रावण होता है। तो यह भी प्रश्न प्रतियोगी परीक्षा में पूछा गया है कई बार कि छोटी आंत की लंबाई निम्नलिखित में से होती है। आपको ऑप्शन दिए होते हैं 22 फीट, 24 फीट, 27 फीट, 18 फीट। तो आपको सही आंसर करना है 22 फीट। दूसरा प्रश्न दिया जा सकता है कि ये भी पूछा गया है कि प्रतिदिन मनुष्य की आंत से कितने लीटर आंतरिक रस का स्रावण होता है। तो आपको उसमें ऑप्शन दिए होंगे, उसमें से आपको सही टिक करना है 6 से 7 लीटर। अब देखते हैं कि इसमें कौन-कौन से एंजाइम पाए जाते हैं। इसमें निम्नलिखित एंजाइम होते हैं। इरेप्सिन, नंबर एक है इरेप्सिन। इरेप्सिन तो इरेप्सिन का काम क्या होता है? इरेप्सिन प्रोटीन एवं पेप्टोन को अमीनो अम्लों में बदलने का काम करता है। प्रोटीन और पेप्टोन होते हैं उनको अमीनो अम्लों में बदलने का काम कौन करता है? इरेप्सिन।
माल्टेस, यह माल्टोस को ग्लूकोज में बदलता है। माल्टेस एंजाइम होता है जो माल्टोस को ग्लूकोज में बदलता है। सुक्रोज, सुक्रोज को ग्लूकोज एवं फ्रक्टोज में बदलता है। सुक्रोज होता है वो ग्लूकोज एवं फ्रुक्टोज में परिवर्तित करता है। लैक्टेस, लैक्टेस एंजाइम का मुख्य कार्य होता है यह लैक्टेस, यह लैक्टेस एंजाइम होता है जो लैक्टोज को ग्लूकोज एवं गैलेक्टोज में परिवर्तित करने का काम करता है। लाइपेज, यह इमल्सिफाइड वसाओं, ग्लिसरीन तथा फैसी, फैटी एसिड्स में परिवर्तित करता है। यह इमल्सिफाइड वसा होती है, ग्लिसरीन फैटी एसिड में बदलता है। अब देखते हैं बिग इंटेस्टाइन, या इसे बड़ी आंत कहते हैं। छोटी आंत के बाद भोजन के पचे हुए अपशिष्ट पदार्थ, छोटी आंत के बाद भोजन के पचे हुए अपशिष्ट पदार्थ बड़ी आंत में आते हैं, जहां जल का अवशोषण होता है। अपशिष्ट पदार्थ होते हुए बड़ी आंत में आते हैं, जहां पर जल का अवशोषण होता है। इस क्रिया के पश्चात अपशिष्ट पदार्थ मल के रूप में मलाशय में जाते हैं। इस क्रिया के पश्चात अपशिष्ट पदार्थ होते हैं जो मल के रूप में मलाशय में जाते हैं और अंतःगुहा द्वारा, अंतःगुदा द्वार से होकर मल के रूप में शरीर से बाहर चले जाते हैं। फ्रीमेरा या गाल ब्लेडर, पित्ताशय, इसे गाल ब्लेडर को पित्ताशय कहते हैं। पित्ताशय नाशपाती के आकार की एक थैली होती है जो यकृत के नीचे स्थित होती है, जिसमें यकृत से निकलने वाला, यकृत से निकलने वाला जो जूस होता है वो जमा होता है। यकृत शरीर का सबसे बड़ा आंतरिक अंग होता है। आंतरिक अंग है। पित्त पीले रंग का क्षारीय द्रव होता है। पित्त में कोई एंजाइम नहीं पाया जाता है, इसकी प्रकृति क्षारीय होती है। नेक्स्ट है पैंक्रियाज या अग्नाशय। यकृत के बाद शरीर में अग्नाशय मुख्यतः सबसे बड़ी ग्रंथि है। यकृत के बाद शरीर में अग्नाशय मुख्यतः सबसे बड़ी ग्रंथि है। यह नलिका युक्त और नलिका विहीन दोनों प्रकार की ग्रंथि होती है। आपको प्रश्न पूछा जा सकता है कि मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि का नाम क्या है, तो आपको लिखना है यकृत ग्रंथि। यकृत को छोड़कर शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि का नाम क्या है, तो आपको बताना है अग्नाशय या पैंक्रियाज ग्लैंड। यह पैंक्रिया ग्लैंड होती है, अग्नाशय ग्रंथि होती है, नलिका युक्त और नलिका विहीन दोनों प्रकार की होती है। इसका एक भाग लैंगरहैंस की दीपिकाओं कहा जाता है। इसका जो एक भाग होता है उन्हें लैंगरहैंस की दीपिकाएं कहते हैं। इसी एक भाग के द्वारा इंसुलिन और ग्लूकेगॉन नामक हार्मोन का स्रावण होता है।
हैं। इंसुलिन के अल्प स्रावण से मधुमेह या डायबिटीज नामक रोग हो जाता है। रुधिर में ग्लूकोज की मात्रा बढ़ने से मधुमेह या डायबिटीज रोग हो जाता है। खाद्य पदार्थों के विसरित होकर रुधिर में पहुंचने की क्रिया को ही अवशोषण कहते हैं। खाद्य पदार्थों के विसरित होकर रुधिर में पहुंचने की क्रिया क्या कहलाती है? एब्जॉर्प्शन या विसरण कहलाती है। अवशोषण मुख्य रूप से छोटी आंत में होता है, इसके लिए रसाकुर अधिक मात्रा में पाए जाते हैं।